Hi friends, आज की रेसिपी है yummy yummy cheesy Maggi recipe, जिसे बच्चे के साथ साथ बड़े भी बहुत ही एंजॉय करने वाले हैं। तो ये मजेदार चीजी मैगी को बनाने के लिए मैं यहाँ पे फ्राई पैन ले ली हूँ, जिसे हल्का सा गर्म करके ऐड कर देंगे एक बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल। फिर इसमें ऐड करेंगे चॉप्ड किया हुआ एक स्मॉल साइज का प्याज। प्याज को हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद इसमें जाएगा शिमला मिर्च यानी कि कैप्सिकम। तो वो दो बड़ी चम्मच कैप्सिकम हम चॉप्ड किया हुआ इसमें ऐड कर दिए हैं। थोड़ा सा फ्राई करके चॉप्ड किया हुआ टमाटर भी इसमें ऐड कर देंगे। और टमाटर भी यहाँ पे दो बड़े चम्मच हम लिए हैं। तो चलिए सारी चीज अच्छी तरह से थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। इससे ये जो कैप्सिकम, टमाटर और प्याज है ये थोड़ा सा पानी छोड़ेगा और ये नरम भी हो जाएगा। तो चलिए अब थोड़ा सा इसे भूनने के बाद हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो दो कप पानी हम इसमें ऐड कर रहे हैं क्योंकि दो हम मैगी का पैकेट हम बनाने वाले हैं। तो चलिए थोड़ा सा इसे मिक्स करके गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में ही रखेंगे और इसमें ऐड कर देंगे मैगी मसाला। तो दो पैकेट मैगी हम यूज कर रहे हैं तो इसलिए दो पैकेट मैगी मसाला ही इसमें जाएगा। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद जब पानी उबलने के लिए रेडी हो जाए तब इसमें हम one four teaspoon red chilli powder add कर देंगे और साथ में जो मैगी हम लोग लिए हैं उसे इस तरह से तोड़ के इसमें डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में ही रखें, नहीं तो क्या होगा, पानी सूख जाएगा और हमारा मैगी हल्का सा कच्चा ही रह जाएगा। तो इसलिए फ्लेम को लो में रख के पहले पका ले, उसके बाद जब सारा मैगी नरम हो जाए तो गैस का फ्लेम मीडियम में रख के इसे तीन से चार मिनट पका ले। वैसे तो बोलते हैं कि दो मिनट में मैगी बन जाता है, लेकिन इसे बनाने में तीन से चार मिनट लग ही जाता है। तो चलिए जब ये नरम हो जाए तो फ्रेश धनिए के पत्ते हम इसमें ऐड करके थोड़ा सा चला लेंगे। गैस का फ्लेम लो में ही रख के और बस इसमें हम ऐड कर देंगे ग्रेटेड चीज। चीज ऐड करने से ये जो मैगी है इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा और खाने में भी यम्मी यम्मी लगेगा। लास्ट में हम थोड़ा सा बटर इसमें ऐड करके गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। लेकिन सर्व करने से पहले चॉप्ड किया हुआ प्याज, चॉप्ड किया हुआ धनिया के पत्ते, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड कर दे, इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो कैसा लगा आज का ये yummy yummy cheesy Maggi recipe, comment box में जरूर बताना। और अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना। Thank you.